मनुष्य कठिन परिश्रमों के साथ अपने जीवन की पूरी पूंजी एक सुंदर घर बनाने में लगा देता है, उसी तरह पशु पक्षी भी अपनी कड़ी मेहनत के साथ एक छोटा सा घोंसला बनाने में लगा देता है। बात करने वाले हैं दुनिया के सबसे खूबसूरत घोंसले की। चलिए बिना देर किए जानते हैं उन खूबसूरत पक्षियों के घोंसले के बारे में। नंबर वन की बात किया जाए तो बाया या बुनकर पक्षी, जिनका घोंसला दुनिया के सबसे खूबसूरत पक्षियों में से होता है। कई बार जब आप गांव देहातों और जंगलों के सैर पर जाते हैं तो कटीली झाड़ियों और वृक्षों पर baya ke ghosla देखने को मिलता है। बाया पक्षी एक कमाल का कलाकार होता है, जिसकी असल पहचान उसका खूबसूरत घोंसला होता है। अक्सर कटीले पेड़ों पर घास फूस से बने शाखाओं पर लटके हुए एक साथ कई घोंसले देखने को मिलते हैं। घास और धान के तिनकों से तैयार एक घोंसले को बनाने के लिए बाया पक्षी कम से कम हजारों बार फेरा मारते हैं और तिनके बटोर बटोर कर घोंसला बनाते हैं। यह उपमहाद्वीप और दक्षिण पूर्व एशिया में पाया जाता है। यह सबसे आकर्षक घोंसला बनाने में माहिर होते हैं। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि ये घोंसला मादा पक्षी नहीं बल्कि नर पक्षी बनाते हैं। घोंसला बनाने के लिए घास की लंबी लंबी पत्तियों का इस्तेमाल करते हैं। जब मेल पक्षी घोंसला तैयार कर लेते हैं तब फीमेल बर्ड्स उसे चेक करता है, अगर उसे सही लगा तो आगे की घोंसला बनाने के लिए मदद करता है। नंबर दो की बात किया जाए तो कठफोड़वा पक्षी। यह पक्षी अपना घोंसला पेड़ के मोटे तनों को चोंच से कुरेद कर बनाए गए घोंसले की गुहा घोंसला कहा जाता है। इस पक्षी को घोंसला बनाते हुए देख आप भी हैरान हो जाओगे कि इतने मोटे तने को किस तरह छेद कर दिया जाता है। दरअसल इस पक्षी की जो चोंच होती है वह काफी मजबूत होती है। इसकी मदद से यह पक्षी अपना घोंसला पेड़ के तनों पर बना देते हैं। अब नंबर तीन की बात किया जाए तो अबाबिल पक्षी की घोंसला भी काफी खूबसूरत होते हैं। इनकी कलाकारी देख आप भी हैरान हो जाओगे। दरअसल यह पक्षी अपना घोंसला छोटी झाड़ियों और पत्तियों को मिलाकर अपना घोंसला बनाते हैं। यह पक्षी अपना घोंसला मिट्टी से बनाते हैं। इनकी कलाकारी देख कई बार तो आप भी हैरान हो जाओगे। इस तरह के बने घोंसले को बारिश और तूफान में भी कुछ नहीं बिगड़ता है। अब नंबर चार की बात किया जाए तो हमिंग बर्ड्स, जिससे तो आप लोग परिचित होंगे ही। यह दुनिया का सबसे छोटा पक्षी है जो आगे पीछे ऊपर नीचे चारों तरफ उड़ सकते हैं। पर क्या इनके आप कलाकारी से परिचित होंगे? चलिए हम आपको इनके कलाकारी से परिचित कराते हैं। यह पक्षी अपना घोंसला मकड़ी के जाल, छोटे पत्ते और अपने टूटे हुए पंखों की मदद से अपना घोंसला तैयार करते हैं। इनका घोंसला इतना लचीला होता है कि अंडे से बच्चे जब बाहर निकलते हैं तो वह बड़े होने के साथ साथ उनका घोंसला भी बड़ा हो जाता है। अब नंबर पाँच की बात किया जाए चील पक्षी की घोंसला के परिचित कराने से पहले हम आपको उनके बारे में बताते हैं। चील पक्षी की नजरें इतनी तेज होती है कि वह अपने शिकार को देखने के बाद इसको छोड़ने का एक भी मौका नहीं देता है। उनके हमले से बचना लगभग नामुमकिन हो जाता है। वह काफी खतरनाक तरीके से भी शिकार करते हैं। ये तो रही चील पक्षी की शिकार करने का तरीका, लेकिन हम उनके घोंसले के बारे में बताते हैं। यह पक्षी अपना घोंसला ऊंची पहाड़ियों और ऊंचे पेड़ों पर बनाते हैं। यह पक्षी पेड़ की छोटी छोटी टहनियों और झाड़ियों का इस्तेमाल करके अपना घोंसला बनाते हैं। इनका घोंसला ऊंचा होने के साथ साथ काफी डरावना भी लगते हैं। दोस्तों कमेंट में जरूर बताएं इनमें से सबसे खूबसूरत पक्षी के घोंसला कौन सा है।